दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा हरा चारा दिखा रहे हैं जिसकी आप हाइट दे सकते हैं 12 से 15 फीट तक जाती है। मात्र 25 से 30 दिन में ये कटाई लायक हो जाता है। बिल्कुल आपको प्रैक्टिकल प्रूफ दिखाऊंगा। और nutritional value इतनी है कि इससे आपके पशुओं का दूध बढ़ता है। एक एकड़ में इसका उत्पादन 5000 क्विंटल तक है। दो सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से भी आप चारे को बेचते हो तो 10 लाख रुपए होते हैं। तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। जो दोस्त पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो लोग फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करना ना भूलें। आइए दोस्तों आपको इसका उत्पादन चेक करा देता हूं और इसका हाइट चेक करा देता हूं। बड़े पास से आप देखिए, आप देख सकते हैं ये ये पूरी हाइट का पौधा हो चुका है, मैच्योर पौधे हैं। देखिए इसकी हाइट चेक करिए कितनी बड़ी है। मेरी हाइट लगभग पाँच फुट ग्यारह इंच है और मेरे से भी ये तीन चार फीट ऊंचा है। तो मान के चलिए ये ग्यारह बारह फुट तो यहाँ पर हो चुका है। तो आप इसकी अच्छी केयर करेंगे तो पंद्रह सोलह फुट तक भी आप इसको लेके जा सकते हैं। कितनी हाइट है और अभी भी इसमें हरापन कम नहीं है। ये देखिए पूरा हरापन है। तो किसान भाइयों आप देख सकते हैं मात्र 25 से 30 दिन में ये कटाई के लायक हो चुका है। और आपको दिखाना चाहूँगा कि ये कटाई इसकी कितनी जल्दी आ जाती है। तो आप देख सकते हैं ये, ये 20 से 22 दिन का है, ये 15 से 18 दिन का है, आप देख सकते हैं ये 10 से 12 दिन का है। आगे अगली साइड आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसकी कटाई के बाद, यानी कि आपकी खेत की कटाई पूरी नहीं होगी, पीछे आपका खेत तैयार है। साल में छः सात कटाइयाँ तो बहुत आराम से, आठ नौ कटाइयाँ भी आजकल किसान इससे ले रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आप इस चारे का इस्तेमाल करते हैं तो आपके पशुओं का दूध बढ़ता है। वो कैसे? क्योंकि इसमें जो प्रोटीन की मात्रा है जो कि लैब टेस्टेड है, क्योंकि ये वैरायटी थाईलैंड से इंपोर्टेड है, इसके अंदर 16 से 18% के लगभग प्रोटीन पाया जाता है जो कि आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। अगर किसान भाइयों मैं बात करूं क्रूड फाइबर की, इसमें 26 से 28% के आसपास क्रूड फाइबर पाया जाता है। अगर किसान भाइयों मैं बात करूं डाइजेशन की, कितना परसेंट आसानी से डाइजेस्ट होता है, तो 55 से 58% बड़ी आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है। किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहूँगा इसके अंदर 7 से 8% मीठापन पाया जाता है, जिसके कारण इसको पशु बड़े चाव से खाते हैं। और दोस्तों इस हरे चारे की अच्छी बात यह है कि इस चारे को आप कितना भी डालिए, सूखा चारा मिक्स करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके पशुओं को कभी भी लूज मोशन की कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं पिछले डेढ़ दो साल से इस हरे चारे का इस्तेमाल कर रहा हूँ। मेरी एच एफ गाय को भी डाल लिया है, गाय को भी डाल लिया है, देसी गाय को भी डाला है, भैंस को भी डाल के देखा है, किसी भी पशु को कोई भी लूज मोशन की दिक्कत नहीं है। दोस्तों इस हरे चारे की खास बात यह है कि बर्फ़ वाले क्षेत्र को छोड़ के, जहाँ पे बर्फ़ पड़ती है उस क्षेत्र को छोड़ के भारत में इसको आप कहीं भी लगा सकते हैं, किसी भी मौसम में लगा सकते हैं, कैसे भी लगा सकते हैं, बड़ी आसानी से ये हो जाता है। तो अब मेरे किसान भाइयों का सवाल है कि ये सात साल तक कैसे चलता है। तो किसान भाइयों जो आप ये सामने खेत देख पा रहे हैं इसका दूसरा साल है। सात साल तक इसलिए चलता है क्योंकि इसमें ना तो दीमक की समस्या है, ना कोई बीमारी आएगी, ना इसमें कीड़े आते हैं, ना रोग आते हैं, ना आपको ज़्यादा खाद डालनी है।
और ये रोग रहित चारा है तो सात साल तक बड़ी आसानी से चल जाएगा और सात साल बाद भी ये ख़राब नहीं होगा। क्यों ख़राब नहीं होगा? क्योंकि सात साल बाद इसकी मान के चलो जो इसकी जड़ें हैं वो थोथली हो सकती हैं। थोथली होने की वजह से आपको दोबारा रिप्लांटेशन कर सकती हैं। अगर आप अपने खेत की अच्छी केयर करेंगे तो 10 साल भी ये कहीं नहीं जाने वाला। तो दोस्तों अब सवाल आएगा कि ये कितने दिन में तैयार हो जाता है। पहली कटाई होने में इसके ज़रूर 55 से 60 दिन लग जाते हैं और आपको 55 से 60 दिन इसको लगा के आपको 25 से 30 दिन के अंदर अंदर इसकी गुडाई, निराई गुडाई जरूर करनी है। वैसे तो किसान भाइयों इस शानदार हरे चारे को आप किसी भी एंगल पे लगा दीजिए, 90 डिग्री पे, 45 डिग्री पे, या आप इसको कैसे भी लगाएं, लेकिन जो इसका सबसे बेहतरीन मेथड है इसको लगाने का वो 45 डिग्री पे है। आप अपनी स्टिक को, ये 90 डिग्री होता है, ये 45 डिग्री होता है, 45 डिग्री पे ऐसे आप अपनी स्टिक को ज़मीन के अंदर 2 इंच तक इसकी आंख ज़मीन के अंदर जानी चाहिए, इस बात का खासकर ध्यान रखना है। और सबसे बड़ी बात इसकी बुआई में आपको जो ध्यान रखनी है, आपके खेत में 15 से 20 दिन आसानी से नमी रहनी चाहिए। और ख्याल किन चीज़ों का रखना है, 30 से 35 दिन में आप इसके अंदर गुडाई कर सकते हैं, निराई गुडाई ज़रूर करें। और पहली कटाई आने में इसके 55 से 60 दिन के आसपास, पचास दिन के आसपास लग जाते हैं, 45 दिन में बहुत लोग कटाई ले लेते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी सोइल की हेल्थ कैसी है, आप अपने फसल की केयर कितनी करते हैं। पहली फसल लेट होने का एक कारण ये होता है, जो इसमें कल्ले फूटते हैं, फुटाव होता है, वो पहली कटाई में होता है। पहली कटाई होने के बाद इसका फुटाव बहुत ज़्यादा होता है, पचास पचास सत्तर सौ सौ कल्ले फूट जाते हैं। अब बात आती है कि इसको कितने डिस्टेंस पे लगाना चाहिए। इसको आप दो बाय दो पे लगा सकते हैं। एक एकड़ में ग्यारह हज़ार कलमें लगती हैं, आधे एकड़ में पाँच से साढ़े पाँच हज़ार कलम या स्टिक लगती है। किसान भाइयों आप बात करने चाहेंगे पौधे से पौधे की दूरी आप दो बाय दो भी रख सकते हैं, तीन बाय तीन भी रख सकते हैं। बहुत सारे किसानों का ये सवाल होगा कि भाई हमारे पास तो इतना अच्छा चारा नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास तो पानी खड़ा रहता है, पथरीली ज़मीन है, हमारे यहाँ तो पहाड़ी क्षेत्र है, हमारे यहाँ तो राजस्थान जितना रेतीला है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा बहुत सारी भारतीय गौशालाएँ इसको प्रयोग कर रही हैं जो कि पहाड़ों से लेके राजस्थान में है। वहाँ पर मैंने देखा है, वहाँ पर इस शानदार हरे चारे का बहुत शानदार रिजल्ट है। क्योंकि अगर आपके वहाँ पे कोई भी जैसे मक्का है थोड़ा बहुत हो पाता है, ज्वार हो पा रही है, तो आप वहाँ पे आपके बड़े आसानी से हो जाएगा। जो कहते हैं कि हमारे यहाँ पे बहुत पानी है, पानी की मार है, तो ये पानी का ही पौधा है भाई, पानी में ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये नहीं है कि इसमें पानी 24 घंटे 12 महीने खड़ा ही है, तब तो ये मरने के चांस इसके बढ़ जाते हैं, लेकिन ट्रायल ज़रूर करें आप। अगर दोस्तों आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इसको farmbaba Ayurvedic Nursery से आप खरीद सकते हैं, जिसका एड्रेस ये रहा और जिसका Whatsapp नंबर ये आ रहा है। उम्मीद है दोस्तों आपको एक शानदार जानकारी देखने को मिलेगी, तो इस वीडियो को लाइक करें, लाइक से यहाँ शेयर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।